नमस्कार आज ना वर्चुल क्लास्ट्रूम ट्रेनिंग सेसन मा आप सवनु आर्दिक स्वागत छें ITI अंतरगत चालता इलेक्रिक्रिक्षन ट्रेड ना लेशन नमबर इलेक्ट्रिकल गिजर विसे आपने विकतवार महेती मिलोव सु सब्रुथम आपने पीपिटी थी सर्वात कर्शु इलेक्ट्रिकल गिजर कोई पन वासन मा थोड़ा प्रमाण मा गरम पाणी करवाने बदले जियारे जोईये त्यारे नल माथी सिधू गरम पाणी मिलोवू होई अथवा तो कोई एक चोकस जगिया एके अलग-अलग नल माथी गरम पाणी मली रही तेवी गोठ्मन करवी होई त्यारे आज जातनू हीटर वापरवामा आवें छे जे गिजना नामती ओलखाई छे कपड़ा धोवानी जिग्या है के बात्रूम मा गरम पाणी मिलवा माटे तेने उपरना भागे फिट करवामा आवें छे ठन्लू पाणी लावनार पाईप माँ फिट करेल इनलेट वाल खोलवा थी ठन्लू पाणी हीटर मा जाए छे अने गरम पाणी ने आउटलेट पाईप माथी बाहर थेकेले छे आम आवा हीटर ने डिस्प्लेस्मेंट वाटर हीटर पन कह भामा आवे छे गिजर मुख्यत वे बे प्रकार ना होए छे एक नोन प्रेसर टाइप गिजर बे प्रेसर टाइप गिजर सव प्रतम नोन प्रेसर टाइप गीजर तो एनी कारिय पद्धती विशे माहती मिलोशू तो गीजर ए वीजप्रभानी उसमा जनक असरना सिद्धाध पर कारिया करेशे गीजर ए इमर्शन टाइप वाटर हिटर नी जेमज कारिया करतु एक इलेक्ट्रिक साथन से जे पाणिक गरम करवाना उप्योग मा लेवा मा आवेशे पण तेनी रचना इमर्शन वाटर हिटर करता जुद्धा प्रकार नी जे आक्रुति माँ दर्शावेल से नन प्रेशर टाइप गीजर तेना फिटिंग प्रमाणे वर्टिकल उप्योग तेमाज वरिजोंटल उटलेके आडा येम बे प्रकार नाववेशे जे तेमें आक्रुति माँ जोई शको शो वर्टिकल वाटर हिटर अने वरिजोंटल वाटर हिटर अवे गीजर नी रचना तो गीजर नी रचना ना मुख्य भागो तो थातुनी टाकियो अने तेनू ठाकण बे बहार नू कवर त्रण इंसुलेशन चार हिटिंग एलिमेंट पांच इनलेट आउटलेट पाइप छ थर्मोस्टेट कंट्रोल साथ इंडिकेटर लेंप आट कोड़ वायर अवे आप बधा भागो विशे आपड़े विगतवार महीती मिलवशू तो आगरुति माते में जोई सकोचो आजे में भाग कईया ये बद्धास भागो तियां अगल दर्शावेल आशे इनलेट पाइप आउटलेट पाइप नियोन इंडिकेटर लेंप फ्यूजिबल प् गर्मी अवरोधक मटिरियल अटलेके ग्लास पूल परसी तल्यानू कवर अने इनलेट ने आउटलेट पाइप आवे तेनी रचना तो के एक धातुनी टाकी अने तेनू ठाकल तो आ टाकी तामबू पितल के गैल्वेनाइज ना सीट मेटल माथी बनावा माय वाशी तेने ह अतलाई चड़ावा माँ आवेली होय छे आटाकी लँगोल अटलेके नणाकार पवाली जिवी होय छे हीटिंग एलिमेंट ने फिट करवा माँाटे टाकी ना ठाकण माा काण वरड़ेके हल आपेलो होय छे जेमां कुचे अख़फवलेट् पनेद ने टायट रिते रब्बबरनू पैकिंग मुखी बोल्ट वडे फिट करे लिवएचें, ठाकन मा अन्यीया इनलेट और आउटलेट पाणीनी पाईप और थर्मस्टेट नी पाईप नो छेडो ब्रेजिंकरीने ठाकन मा फिट करे लोग हैचें, आ ठाकन टाकी पार 100 लिटर पाणी समाई सके तेटली केपेसिटी नी मले से अवे बहार नुग कवर ते CRC पत्रा माती के गेलवेनाईज ना पत्रा माती बनावा मा आवे से तेनो आकार नलाकार होए शे आ कवर नी बहार नी तेमज अंदर नी सपाटी पर रेड ओक्साइड के एनेमल नुग टाकी एल लेके हिटिंग चेंबर ने फरती बाजू जग्या रहे ते रिते बहार ना कवर ने फिट करवा मा आवे छे हिटिंग चेंबर ने फिट करवा माटे स्टेंड पट्टी वेलिंग के ब्रेजिंग करीने कवर ना अंदर ना भागे फिट करे लिवाए छे जेनी एलके हिटिंग चेंबर औने बाहर नी नलाकाट नाके एलके बाहर नू कवर बच्चे ना फाग मां 10-25 एमेम जग्या होएशे जे मां इंसुलेशन तरीके गलास फूल परवामां आवेशे आ ग्लास बूल ग्लास ने अगली ने बनावा मा आवें छे ग्लास बूल गर्मी नू अवरोधक छे जेने कारणे हिटिंग चेंबर नी दिवाल गरम न थाई तो पन बहर नू नलाकार कवर गरम थतू न थी कारण के ग्लास वूल गर्मी ने आगल वत्वा देतू न थी चार से हीटिंग एलिमेंट तो इमर्शन टाइप वाटर हीटर नी जया मज गिजर नी हीटिंग एलिमेंट नरम कोपर के ब्रास नी पोल नली मा थी पोरॅचेलीन अथा अब्रक्ष अने मेगनेसियम उक्सेड ना पावडर जिवा अ वहाक पदार्षनों कोटिंग करेली नैक्रॉम तार माथी स्प्रिंग आकारमा बनाविली हो है શે તે તમે આકૃતિમાં જોઈજ શકોહ હો સ્પરીનગ આકારે બનાવેલી हिटिंग एलिमेंट आ रीते त्यार करेल हिटिंग एलिमेंट नी लंबाई आशरे 300 mm जेटली हो आशे कि बिजर्मा वपर वपर ती हिटिंग एलिमेंट त्रन प्रकार नी आशे एक tube pipe element, बे open type element, त्रान close type element उपर जनेवा मुझजबनी element नी pipe ना छेडाओ एक कोपर नी गोड़ वाटकी साथे ब्रेजिंग करी ने fit करी देवा मावेशे आ वाटकी नी वच्चे एक bolt होईशे ते बोल्ट वड़े धातु नी टाकी ना ठाकन साथे एलिमेट ने पकड़ावा मावेशे एलिमेट ना छेडावने टर्मिनल थी fit करेला होईशे गिज़र हीटिंग एलिमेट पंदर सो वाट, बेहेजार वाट, त्रान सार वाट, चार हेजार पांसो वाट अने 5000 वाट केपेशिटी सुथी नी मलेशे अवे 5 इनलेट आउटलेट पाइप तो इटिंग चेंबर अटलेके थातु नी टाकी माँ ठंडू पाणी पहुंचाडवा तेमज गरम पाणी टाकी माथी मेलवा माटे टाकी ना ठाकड़ा माँ बे कोपर पाइप ब्रेजिंग इनलेट आउटलेट पाइप कहबामा आवेशे ठंडू पाणी टाकी माँ लईजवा माटे नी इनलेट पाइप ठाकण अंदर ना भागे यू आकरमा वलेली होईशे तेनो छेडो वाली ने ठाकण थी एकाद इंच दूर रहे तेटलो खुल्लो राखबामा आवेशे आउ रिते फीट करेलू होई त्यारे हिटिंग चेंबर माँ पाणी फरेलूज रहे तेवी गोठोण करेले वाईशे आउटलेट पाइप द्वरा गरम पाणी मेडवी शकाई छे थर्मोस्टेट कंट्रोल गिजर नी हिटिंग चेंबर माँ पाणी नू उस्णतमान बराबर र् ज्यारे हिटिंग चेंबर माँ पाणी नू उस्णतमान वधे त्यारे थर्मोस्टेट कंट्रोल पतानू कारिय बज्जावी हिटिंग एलिमेंट ने मलतो वीज पुरवठो बंध करें से फरी ने ज्यारे पाणी नू उस्णतमान खटे त्यारे वीज सपलाई साते एलिमेट नुँ जोडान करें से थर्मोस्टेट कंट्रोल साथे एक छाइज जेतली पातल कोपर नी पाइप फीट करेली होई से ते पाइप नो छेडव ब्रेजिंग करीने बंध करेल होई से जे थर्मल बल्म ना नाम थी ओलखाय छे थर्मोस्टेट कंट्रोल ने हीटिंग चेंबर ना ठाकन मा फीट करेली थर्मोस्टेट नी पाइप मा गोठवेलो होई से जे थी पाणी ना उस्णतामान नी सिधी हसर तेना पर थाय छे अने ते कारिया करें से साथ से इंडिकेटर लेंप इंडिकेटर लेंप नुँ जोडान त्रण रित्य करी शकाई से अने त्रण जोडान मा इंडिकेटर लेंप अलग अलग रित्य इंडिकेशन आपे छे जे इंडिकेशन लेंप ने वीज सप्लाई नी पेरेलल मा जोडवा मा आवेशे तो जे यां सुधी कोड द्वारा गिजर ने सप्लाई मलतो हसे त्यां सुधी लेंप चालू रहेशे जे गिजर ने मलतो सप्लाई आपने इंडिकेट करेशे जे इंडिकेटर लेंप ने हिटिंग एलिमेंट नी पेरेलल मा जोड़वा मा आवे से ते जिया सुधी एलिमेंट ने सप्लाई मलतो हो से तिया सुधी लेंप चालू रही से सप्लाई मलतो बंध थाए तो लेंप पन बंध थाए से आ इंडिकेटर लेंब हीटिंग एलिमेंट ने मलतो शपलाई इंडिकेट गरे ने करें जो लेंब ने थर्मो स्टेट कण्रोल नी पईर्यल मौН जुड़वा ले तो हीटिंग एलिमेंट ने सपलाई मलतों हम नसुदि लेंब बंध रहें अने, एलिमेंट ने सप्लाई मरतो बन थाए के 30 इंडिकेटर लेंप चालू थाए शी, सामानी अरिते जोता, हिटिंग एलिमेंट नी पेरेलमाज लेंप नू जोडान करवू जोईए, गिजर ने सप्लाई साथे जोडवा माटे, थ्री कोर फ्लेक्सिबल कोपर वाइर वापर वो जोईए, अने, तेनू 16 अंपियर कैपेसिटी ना, 3-pin प्लग साथे जोडान करवू जोईए, सप्लाई साथे जोडवा माटे, पाकू अर्थिंग आपेला, डोमेस्टिक पोईट नो उप्योग करवू जोईए, गिजर ने अलग पर्मेनेन पाकू अर्थिंग करवू खास जरूरी जोईए, अवे आपने जोईशनु गिजर मा उद्भवती खामियो, तेना कारणो अने त्यानू निवारण, तो खामी नंबर एक, स्वीच चालू करवा छता, गिजर नू पाणी गरम थतु नथी, तो आनू सु कारण होईशके, तो के एक, गिजर ने सप्लाईज मलतो नहोए, सप् ते चेक करवा जोईए, औने गिजर सुथी सप्लाई पहुचतो करवा जोईए, कारण बे, थर्मो स्टेट स्वीच खराब थाईगे होई, अले के थर्मो स्टेट स्वीच बगडी गए होई, अथा तो ते आना कॉंटेक्ट छुट्टा पड़ी गया होई, तो पन पाणी गरम थतू नथी, तो तेनु निवार्ण से थर्मो स्टेट स्वीच ने सिरीज टेस्ट लेंफ बड़े चेक करवी, स्वीच ना खराब भागो, खराब थाईगेला भाग अथवा तो ओपन रहती होई, तो तेने दूर करवा जोईए, तो पन तो पन तेने ने नवी बदल बदल भी जोई है, काराण नंबर त्रण, कोड़ वायर नो, कोड़ वायर ओपन होई, तो पन तेने सप्लाई मलतो न थी, तो त्यानु निवार्ण से कोड़ वायर नो कंटिनूटी टेस्ट ले हो जोई है, जो ओपन होई, तो कोड़ वायर बदल हो जोई है, त्यानु औपन होई हिटिंग एलिमेंट ने शपलाय मर्तोज नहुत नहुत हुए हुआ हिटिंग निवारण से फिटिंग एलिमेंट नी से अंख Hm भी जुई है, खामी नंबर बे, पाणी नी लाइन ने अड़कता सौक लागे से, तो त्यानू कारण वहीं से के गिजर नी हीटिंग एलिमेंट बोडी अर्थ होई, त्यानू निवरान से हीटिंग एलिमेंट ना सप्लाइना छेडा सोड़ा वी सिरीज टेस्ट लेंफ वडे बोडी अर्थ टेस्ट करवो जुई है, कारण वे, थर्मो स्टेट सुइच बोडी अर्थ होई, त्यानू निवरान से थर्मो स्टेट सवीच चेक करवी, जो तेमा क्हामी जनाए, तो नवी बदल वी जुई है, थर्मो स्टेट स्वीच ना боль divis ये तेनी पाईब साठ थे अ बोड़ी साथे टच थता होए तो त्यानु निवारण से कोड़ वायर ना छेड़ा गिजरनी बोड़ी साथे टच थता होए तो जियां इंसुलेशन खराब होए त्यां टैप लगावी खामी दूर करवी जुई है खामी नंबर त्रण स्वीच चालू करता फ्यूज उड़ी जाए से तो त्यानु कारण से एक कोड़ वायर मां सौट सर्किट होए अलेके भी एचेड़ा वह भेगा थे यह होए तो त्यानु निवारण सिरीज टेस्ट लेंफ बड़े कोड़ वायर ना दरेक वायर नो परस् जूए और जो तेमा खामी जनाईतो कोड़ वायर नो अब दलव जूए जे थी करीने स्वाट शर्कित हेलो कोड़ वायर बदली ने चालू करी चकाए कारण 2 हीटिंग एलिमेंट बोड़ी अर्थ होए अलेके आपनी जे हीटिंग एलिमेंट से बोड़ी साथे अर्थ है ल थाए से ते माटे हिटिंग एलिमेंट नवी बदल्वी जुई है खामी नंबर चार गिजर्मा वारमवार कोईल बदल्वी पड़े से तो त्यनु कारण सु कारण होई से के तो के हिटिंग एलिमेंट चालू कम्पनी नी होई और त्यनु निवाण से ISI मार्क धर्हावती तेनी हद करता वध्वा सता थर्मो स्टेट स्विच ना कॉंटेक ओपन थता न होई तेथी तेनी सिरीज टेस्ट लेंफ वड़े चेक करी जरूरी जनाई तो नवी बदल्वी खामी नंबर पांच गिजर्मा थी पाणी टपकें से तो तेनु कारण होई से के गिजर्नी हिटिंग चेंबर ने बार घाटी तेमा पाणी फरी चेक कर्वी जुई है जो कि लीकेज के तुटील जनाई तो नेटिंग चिंबर बदली नाखवी जुई है कारण बे हिटिंग चेंबर नू रस ख mould धर खर्ल था कं तो तो तेनु निवालिद अहिंग नव भापर वासरा વૌદલી રીચિટંગ કરવવં જોઈએ કારાન નંબર 3 આૻજટ પાઈપ , જોડાન ઠિલાહ હોઈ व metropolitan पाईप ना जोड़ानी धीला ओए तो पन पानी टबके तो तेनो निवान से इनलेट, आउटलेट, पाईप ना जोड़ानी टाइट करवा जोईए हैं से प्रेसर टाइप गीजर अपर प्रेसर टाइप गिजर नी रचुना नोन प्रेसर टाइप गिजर ना जेविज होय शे त्यानों उपयोग एक करता वधु जग्याए गरम पानी मेडवु होय त्यां था या आकृतिय मा त्म्य जोई सकोसो तो प्रेसर टाइप गिजर तो आकृतिय मा जो हैं ठंडू पाणी लाइजवा माटे इनलेट पाइप दर्श आवेलनी से हीटिंग एलिमेंट वच्चे दर्श आवेलनी से ओवर्फ्लो पाणी उपर थी दर्श आवेलनी से फ्लोट वाल उपर से आउटर कंटेनर पसी इनर क पानी नी टाके बाहर नू कवर अंदर नू कवर गरम पाणी नी टाके Ramo State वह तक माटेड लाके गलासी वूल पसी निच्चा बेया को को केला से stop कोक पसी निच्चे गरम पाणी निकलंवा माटे आउट्लेट पाईप आपैली से आप्रकार ना गिजर्ण ने पाणी ना पाइप साथे एवरीते जोडान करेलू होए छे के ठन्लू पाणी ओवर हैर टेंक माथी सिद्धूज गिजर मा जाए छे आ पाणी नो कंट्रोल करवा माटे फ्लोट वाल नो उप्योग करवा मा आवे छे गरम पाणी माटे तामबानी पाइप फीट करेली होए छे जे माथी एक करता वधारे कनेक्शन आपी शकाई छे रिपेरिंग करवा मा शलत्ता रहे ते माटे इटिंग एलिमेंट अने थर्मो स्टेट कंट्रोल निचे तल्याना भागे फीट करेला होए छे आ प्रकारना गिजर पन 2000 वट थी 5000 वट कैपेसिटी ना मले छे अने ते 2000 लिटर सु गरम पाणी केटलू बाहर निकलेंशे ते परती तेना विजा बे पेटा प्रकार पड़ेंशे एक कॉंस्टन्ट वॉल्यूम प्रेसर टाइप बे नॉन कॉंस्टन्ट वॉल्यूम प्रेसर टाइप तो कॉंस्टन्ट वॉल्यूम प्रेसर टाइप गिजर आ प्रकारना गिजर मा जेतलू गरम पाणी बहार निकले तितलू ज ठंडू पाणी अंदर दाखल थाएशे तेथी तेने constant value volume pressure type गिजर कहभामा आवेशे बिएशे non constant volume pressure type गिजर आ प्रकारना गिजर मा जेतलू पाणी बहार निकले तेना करता ओच्छू ठंडू पाणी अंदर दाखल था आथी आवा गिजर ने non constant volume pressure type गिजर कहभामा आवे छे गिजर ना वप्रास दरम्यान जरूरी सावचेतियो गिजर वापरता होई तो आपने सावचेतियो पन राकिस जुईए एक छे गिजर नू पाकू अर्थिं करू त्यार बादस गिजर नू पाणी उप्योग मा लेव पाणी शरुवाद करवी जो गिजर नू पाकू अर्थिं करेलू न होई अन्दर नी एलिमेंट गिजर ने बोड़ी साथे अर्थ यहली होई तो अन्दर ना पाणी मा पन करंट लागें से तेथी स्वाक लागवानी सक्यता वधी जाई से बिएंसे गिजर नो इनलेट वा वड़े आपड़े जरुरी पाणी जियारे जोई है त्यारे वापरी वापरी है पन इनलेट वाल बंध होई तो अन्दर पाणी नू लेवल खटी जाई से अने गिजर बली जवानी सक्की अता रहली से गिजर ने सप्लाय आपफवा माटे हम्मेशा शोल अंपियर स्विच सोकेट प्लग पीन अने थ्री कोर फ्लेक्सिबल कोपर कोड वायरज वापर वो जोई है खामी फरेल गिजर ने सप्लाय साथे जोडवानी फूल क्यारे करवी नहीं सप्लाय आपी चेक करवा माटे सिरीज टेस्ट लेंपनों उप्योग करवो जोई है गिजर नी इनलेट आ समाज फिट करवो जोई है अनुकुलता हुए तियां गिजर नू परमेनेट पाको डबल अर्थिंग करवो जोई है आपनों खुब-खुब आपा जे मने सामती थे आपने साम पडियों बंदे कुछराइब